हाई आम अनीज अर्याज वेलकम तो ग्लिट्स विजन यूएस से तो पहले शुरू करते हैं टास्क से और फिर जाएंगे दूसरी बातों के तो बिग जी जो है वो चिठी लाए थे वो टास्क की के आज जो है साम दाम धन भेज मतलब सब चलेगा तो ये टास्क के लिए था और फिर उसके बाद घर में आया टास्क ये डाकू का कबजा जो के थ्री वेस्ट थर्टीन था मतलब ये वाले घरवालों का वो जंगल वासियों से था और ये बोला गया कि ये जंगल वासि अगर जीते तो उन्हें 30 पीसिज मिलेंगे वो पैद बनाने के लिए और विशा जो है वो डाकूं है तेजस्वी डाकूं की पत्नी की भूमिका निभाएंगी जै और करन जो है ना वो उनके राइट एंड लेफ्ट हैंस हैं जो के वो जो भी कुम देंगे उनके लिए वो सब करेंगे पर यहां पर उनका तो कोई हुकम सुन नहीं रहा था ये करन ही थे ज इंबा इशान उमर विदी यह थे गार्ड और इनका गेम यह था कि अच्छा इन तीनों को अलग से बताए कि नहीं अक्चुली क्या करना है किस तरह से इनके इनकी जो है ना चीजें डुबानी है या ऐसी पिक्चर्स लेके कैमरे पर बोलना है और जाके करना है और इस तरह से यह लोग ऐसे इन लोगों को मारेंगे कोई फिजिकल कुछ था ही नहीं लेकिन आवियसली करन इन लोगों को पता नहीं ना कि इनको बोला क्या गया है तो बाद में इनको थोड़ा समझ में आया कि अच्छा है इनको हमारी चीजों से करना है और जो है इस तरह से यह दमाग लगाया अंदर गया कैमरा ले लिया वह भी सही था क्योंकि उनको समझ में मतलब अवी से उन्हें समझ नहीं आया था मगर उन्हें जो दिखा वह वह प्रॉप उठा के लिए उसने बोला कि चलो हम तीनों अंदर घुज जाते हैं और इनको बात ही नहीं करने देते ह उमन ने अपना दमाग लगाया कि अरे हम तो गार्ट हैं तो हम दर्वाजा ही बंद रखते हैं तो ना कोई दर आएगा ना कोई उदर जाएगा वाली बात तो वह वैसे उसने सही सोचा लेकिन आवियसली क्योंकि कांच का शीशा था जो के बाद में बिग बॉस ने बोला क कांच की शीशे वाले जो डोर्स वगारा हैं उनको ब्लॉक नहीं किया जाए क्यूंकि फिर जायसी बात है वह चोट लग सकती है तो वह उसका आइडिया अपने तौर वैसे सही था लेकिन वह फ्लॉप हुआ एनिवेज यह तीनों जो अंदर घुज गए जै माईशा और कर रोकना है और इन लोगों ने अच्छा प्रतीग ने पहले ही वह कलर पीछे चुपा दिया तो वह उसने चुपा दिया अच्छा को बोला भी था पहले वह समझी नहीं थी मगर बाद में खैर उसने समझ गया और उसने जाके वह जबाई दिया लेकिन उस टाइम पे बिग ब सिंबा का वह लीआ कि हम इस तहां सिंबा को मारेंगे क्योंकर उसका जो ट्रिमber था वह लेके गए वह और अच्छा उनको लगा कि वह उनका ही है क्योंकर नोंने पहले लाके रख लिया था पहले ही सबसे पहले कर लिया था जब चीज़ें जब बिग बॉस ने फिर बाद म लगा नहीं कि वह उनका है तो इसमें काफी करन का मतलब करन ने अच्छा दिमाग लगाए जो वह वहां तक सही था लेकिन यह जो थोड़ा फिजिकल हुए वह ज़रा गलत बैड़ गया थोड़ा सा तो थोड़ा गलत बैड़ गया और उस चक्कर में इन लोगों ने किसी तरह से भी करके वह सिंबा का वह जो देना था लजके दे दिया दो प्रतिक ने रख दिया जिस पर वह आई भी मा ईisf हो कर रहा है किया कर दो वह जब तक उसiva इस तरह से वह भगए और पूरे वह जो गाथ लेकिन खैर वो जो है उनको मार दिया गया तो एक उनको मिल गया फिर उसके बार इन लोगों समझ आए कि अरे चीज़ें और गारा ले रहे हैं तो यह नहीं होना है निशान को जो है चोट लगी उसने बोला भी खून निकला उसका उसने उस टाइम बोला उसने कंप्रेंड की कि यह क्या है मुझे चोट लग रही है और चीन अजब्टी माना प्रतीक फिजिकल नहीं हुआ जाके लेकिन शमीता हुई और जब फिजिकल होंगी और दो आदमियों को घचिटेंगी तो भाई हड़ियों में तो दर्द आना है कुछ भी कर लो तो वो खुद हो रही थी त तो उनका यह सब पहले मस्ती मजाग में ले रहे थे मतलब दौाग भी चल रहा है पर मस्ती मजाग भी बाहर अपना कर रहे थे क्योंकि बाकी तीन अंदर करी रहे हैं तो निशान थोड़ा इंज्वाई भी कर रहा था चीजें वो उसको लग रही थी लेकिन वो थोड़ा दादा हला नहीं कर तो मगर इसी छकर में सिम्बा को मार दिया गया और कैसी बंदीन अपनी जबान की पकी उसने बोला वह ऱ लगा देगी तो उसने जाके लगाया माना बाद में बिग बस ने बोला विосने बोला कि आपtechn Aquate लगाएंगे तो उन किया गया लेकिन जबान की पक्की है तो उसने जाके क्रॉस लगाया टास्क रोग दिया गया क्योंकि इतना जादा चीज़ें हो रही थी खीचा तानी और टास्क रोग दिया गया और फिर उसके बात जो है लोगों को बोला भी कि आप लोग बाहर आएं बात करनी है लेकिन व और विधी ने भी जो जाके लेके चपले भार फेकी सई है ठीक है मगर तास्क रुग गया था तो वो काउंटी नहीं हो उनका दोनों का एफट जो है ना वो वेस्ट हुआ प्रतीक जो है ना गया क्योंके शमीता को चोट लगी थी शमीता ने कहा तो प्रतीक गया प्रतीक ने बोला मैंने उसे दुबारा वी जाके देखा वो नॉर्मली गया था कोई जैप अटेक करने नहीं गया था उसने बोला यार उसको चोट लग रही थी आप लोंको यह नहीं तो कर दिया ता लेकिन वो किया बाद में शमीता ने बहुत अच्छे से प्रतीक को किया प्रतीक को बोला भाई तू कुंँ खराब दिख रहे तू अच्छा ही दिखेगा तू शाहिन करेगा उसको पकड़के रखा और निशान ने भी अच्छा बोला के भाई तुम लोग को जो करना है टास्क में गुस्सा अरे गुस्सा दिखाओ पर गाली मत दो तो वह अपनी जगह वह भी सही था वह भी सही था सिर्फ गलत है इसलिए बाद में सब विशाल भी गए उसने प्रतीक को जाके गले भी लगाया प्रतीक को मतब सब ने जाके बोला कि हम तुम्हारे दिए तो कुछनी बोला तो मतलब जैए भी गाली दे तो उसे रियक नहीं नहीं करना चाहिए गीम के अंदर है सलमान गेम के भार होस्ट है और जैए गाली दे सकता है यह कहां करू हूं ले जैगर एक नाम है मतलब यह नहीं कि वाणी के चल्क हो लास्फ वीक इन कार से गले लगा कर गये सलमान कान इस Biz इनको कहा जाई कि वेधी ने यह जो बात कि इसलमान की लाकर उस पर उसे सुनाया जाया तो अच्छी बात है सुनानी भी चाहिए क्योंकि ठीक है वो अगर विज़ उसके अगेंस नहीं थी जैके लेकिन इस तरह सलमान को लाके जो उन्होंने एक्स्प्लेइन किया है जिस तरह से उन्होंने यह जैके एक्शन को जस्टिफाई किया है वो रॉंग था प्रतीक ने अपने आपको ही मारा भाई ठीक है प्रॉपर्टी यह बार ही निकाल दो तो बहुत थोड़ा उसने मौहौल करेट किया और मतलब करेट किया मतलब मेंस कि उसने जो अपने अपको दिखाया अपने अपना जिस्सां से रोया दिल जीत लिया और क्योंकि वह गलत नहीं था उसने जाके कि स्टैंड लेना नॉर्मल तो कोई भी ले क्योंकि वह की चतानी भी हुई थी माना शमीता गलती वह घुसरी थी और उसने वह प्यार अटकाया उसको चोटे लगी और जहिर सी बात है चोटे लगेंगी जब आप घुसोगे जब आदमियों के बीर में जाओगे अपने आपनी वह दिखाओगे तो और तो लगेगी अ यह नहीं कह रही हूं कि ऑरते कमजौर होती ऑदियों पर लोगों जाकर उसको चोट लगी और विदी ने जो गलत बोला वो तो गलत वो उसको पूछना ही चाहिए तेजस्वी जो है वो जो बात कह रही थी कि अपनी जगा सही थी क्योंकि चोट सबको ही लगती है तो इतना हला करने की ज़वद नहीं थी लेकिन ठीक है कोई कोई करता है कोई कोई करता है आप नहीं करते हो तो इस ओके तो आपकी चुआई से अगर वो कर रही है लेटर भी तो और ये जैने एक बात बोली थी कल कि दमाग का गेम खेलो फिजिकल होगे हम तो जादा हैं तो फिर फिजिकल होगे तो तुम कोई ट्रबल होगी जीत नहीं सकोगे तो आज आप भी फिजिकली अपना रहे थे जाकर इस तरह से चीजें दालना निशान पर चादर दालने की जरूरत नहीं थे अगर आपको रुकने तो आप सामने कड़े रहते बात नहीं करने दे रहता वह जब बोलने लगता तो यह चीजें सही होती हैं कि आप उनको बोलने का चांस नहीं दो दे रहे हो तो मगर चादर दालके पकड़के रखना यह तो फिजिकली हुआ ना तो गलत हैं फिजिकल हुए थे और जिस्टिफाइ नहीं करता है निशान को चोट लगी थी मैंने जैसे बोला उसने हला नहीं मचे वह अलग बात है प्रतीक फिजिकल नहीं हुआ शमीता हुए क्योंकि उन्हें लगा कि दो एक पर हैं करके गई वो लेकिन प्रतीक इसले नहीं दिमाग का ही था पर यह सारे लोग फिजिकल होगा यह पहले पहल तो इनको समझी नहीं आये था बाद में इन्होंने अच्छा रोकने की कोशिक इनको बेसिकली रोकना था जो के वगेर फिजिकल हुए भी रोका जा सकता था और अच्छा खेलें यह तीन भी बहुत ये लोगोंने लोग तो हैं भी जादा तो इन्होंने भी बहुत अच्छा खेला और रहे जीते भी पती अच्छा है केरे अफसानों को त्यायां पाणी तो पानी पीने गए तो तो प्रतिकार ज़रा ना अच्छा खेला अच्छा खेला बहुत ज्यादा फिजिकल भी नहीं हुआ बहुत ज्यादा हाँ जब उसकी मां को गाली दी तो वह जरूर बिफड़ता है उसने मैंने बता भी दिया कि हद तक गया तो बात सही है और फे जब वो जब क्योंकि टास तो रुकावा था बिग बस ने कहा के भई कांच का दर्वाजा है तो उसको ब्लॉक नहीं किया जा क्योंकि वो तूट भी सकता है और आपको भी चोट लग सकती है तो उसका बोला गया तो दोनों टीमों ने बहुत अच्छा पे किया अच्छा इस ने स्टिकर लगा दिया तो उन्होंने निकाल दिया तो अबिसली वो लगा रहता तो कांट होता मतलब तो वो कांट नहीं हुआ दो बार उसने ट्राइक और नहीं हुआ तो मगर बिचारी अफसाना बड़ी जोर से गिर गए क्योंकि वो भागने की चक्कर में उसे बोल सारे कैर करते हैं अफ़् इंसाने केर करते हैं करते हैं तो देवर गुड और सबने बहुत अच्छा किला निशार citi ने पर टीक लास्ट वाला जो था ना वो जो अकासा का जूता हुआ शमीता को दिया गया था लेकिन अब क्या करना था उसने वह दुबा दिया उसको थोड़ा भूरा भी लगा लेकिन प्रतिक को उस्टिकर डॉनल के लगाया तो इसलिए मगर नहीं वह अच्छी ट्रिक उन लोगों ने क कि कि दोनों ने वहाँ बात कर लिए शमीता और निशान ने और यहां जो है ना आके प्रतिक को ऐसे प्रिट्रेंट कर देंगा ऐसे दे दिया टिशू अब यह सारे लगें यहां वह अराम से गई उसने डुबा के वह जैना कराब कर दिया और बाद में आके क्रॉस भी लग आकासी के तीस पीस जीद गए हैं वो लोग और अब उनको बनाने के लिए बहुत सारा एक साथ मिल गया है कल मैं कही रही थी कि यार यह तोड़ा-थोड़ा क्यूं दे रहे इतना टाइम लगेगा तो आश तीस पीस मिलने से ना काम अच्छा हो गया है करन ने कहा भी कि जै साम लिया था पर यह चीज अच्छी लगी फिर तो खेलेंगे कैसे अगर आप बोलने के मेरे को तो टची नहीं करो और गेम खेलो ताप कुरसी दालके बैट जो और यह सारे आप बैटे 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 चले जो तो एनीवेस मुझे यह थोड़ा जैका चले अगर गेम खेलन ही बनके रोंगा माना आपको बहुत अच्छे से लाए आप आपको जिस तरह से अंटरी मिली साफ सुतरी बिल्कुल डैरेक जंगल में कहीं से कहीं नहीं गुजरना पड़ा हम आपको लफ करते हैं लेकिन कहीं आप गलत होते हो तो बुरा लगता है और यह होता है जो लोग बाद लोगों की आदत होती है यह मेरे में भी यह मैं सोके उटती हूं नहीं फॉरा एक घंटा लगता है अपने आपको जो है ना पूरा रिलाक्स करने के लिए तो मुझे पता है मेरी बॉड़ी के बारे में मेरा ब्रेन कवर्क करना शुरू करता है तो मैं थोड़ा टाइ परसनालिटी में तो होता है डॉनल को शायद ऐसा ही होगा लेकिन डॉनल को जो वह समझाने की कोशिश कर रहे थे उसे वह चीज समझ नहीं है वह बेसिकली बोले थे कि को फास्ट होना होगा आपको पहले से बात करके रखनी होगा आपकी जिए उसको पता ही नहीं पहले मै वो बोले कि आप पेट तो भरा ना खाना तो मिला ना बात वो थी नहीं कि आप काना नहीं दे रहो या काना कोई खा नहीं रहे बात यह थी कि फैस्ट हो ड्यूटी पता हो किसको क्या करना तो काम असानी से हो जाता है मिलके दूसरे से बात करते हैं जो इन ड्यूटी पे हैं उनको तो मिल के काम करना ही पड़ता है ताके दूसरों तो लेट ना हो, उसको खाना टाइम पे मिले तो एनिवेज तो वो चल रहा था, लेकिन यहां डोनल्ड थोड़ा समझ नहीं रही थी पिर करन ने अफसाना को समझाया, उसको बताया के भई वो कहां-कहां गलत हुई और ग्राफ लेते हैं वाली बार तो समझाया फिर कसम बाते हैं तो ठीक है उसमती हुआँ देखते हैं आज तो कूछिछन हथा वैसे गेम भी सब्सक्राइब हीम प्रद् esté न implement cough बात आती है किसी दूसरे की बाहर वाले की तो उसमें आपको ऐसे रहना ही पड़ता है तो यह चीज बहुत अच्छी है कि यह लोग सब एक साथ थे इशान ने फिर से उसको यह बात बोली कल भी बोली थी कि तुझे समझाया भी तुझे समझ नहीं आया यह इस तरह से प्रती है तो चलता है हर भार हम देखते हैं कि जिसको सुना इसने वाको बार ला जाता है उस चीज बोला जाते हो इस तरह ये लोग गलाट जाते है तो यह तुझान ने की एन्म हर ठік है जब यह ऐनकर कम टाइम ठाशा और इनको रोकना था तब उसने नकली फाइट करने की कोशिश की कुछे सको बोला गया कि जाओ तुख तुष अच्छा पर निशान को भी बोल रहा है कि हाँ वहाँ और हाथ लगा रहा था तोसने मुपे उसने भी हाथ लगा लो मतलब चल था तह। बड़ा सes आज प्रती बहुत अच्छे से केला हाँ जगह बिल्कुल गाली पर क्योंकि वह खुद गालियां नहीं देता है यह इतना बुरा नहीं मतलब कोई बड़ी गाली देना बहुत गलत दिखता है और वह हमेशा यह बोलता है चाहे वह ओटी टी में लड़कियां भी उसे गालिया बहुत अच्छा प्ले किया कल का यह देखने का है क्या होता है क्योंकि कल भी एक टास्क है जिसमें हमने देखा किस तरह शमीता और उमर का वह और किस तरह जै जो है वह करन को करन जो है जै को समझा रहे थे के गाली की बात पर तो वह थोड़ा सा हमने प्रोमों में देखा यह तीन यह दो तो डॉक्टर बने घुम रहा है तिन शमीता शाय संचालक है और उन्होंने उस टीम को जिता दिया और इस तरह से जो है तो ओमर और शमीता का जगड़ा वह तो यह आज जो थी शमीता वैस तेजस थे और तेजस भी भाई क्या बोलती है वही जो जो बोलती isShe's really good मतलब करने मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वह बिफरे बिना काम करता है कि ऑपने शेंडं भी लेते हैं बहुत जबर और फ्रतीक क माल कर दिया पर देता और इन लोगों ने भी जिस तरह से निशान शमीता यह जिस तरह से आँस सब दमाग लगाए हैं उन लोगों ने दिमाग लाए सब ने बहुत वैल प्लेट आप यह नहीं बोल सकते हैं किसी को गलत किसी को अच्छा नहीं कर सकते हैं सब ने आपको जस्टिफाई कहती है मैं टास्क में पूरा लगाती हूं ठीक है लेकिन आपको यह जादा थे और यह पहली बात तो तो आदमी खड़े हैं तो हो जाता है और बोन्स बोन्स पर भी डिपेंड करता है मैं यह कहूंगी तो एनिवेज जबरदर्स एपीसोड थी आप मगर देखना मद बूलिए जैना वूट सलेक्ट पे लाइफ फीड और कलर्स टीवी पे एपीसोड एवरी डे मतलब मैं यह बोली नहीं सकती कि यह दिन से यह दिन क्योंकि यह तो एवरी डे है मंडे टू संडे फिर मंडे टू संडे और आपको क्या लगता आज के एपीसो है तो वो कहां तक जिस्टिफाइ करती है प्रतीक के साथ जो हुआ उसमें कौन जादा गलत गया वो भी आप बता सकते हैं और फिर जै की गाली पे मोसली तो घर में यह दिखा कि सब ने बोला कि जै गलत था सिर्व एक विधी उसको कर रही थी इंस्टिगेड भी कर रही थ बाकी सब तो यही कह रहते है के वो गलत था और एनिवेज देखते रहे लिट्स विजिन यूसे फोर मोर अपडेट्स रिव्यूस एंड नूंट फोरगेट तो सब्सक्राइब अबर चैनल Hi, this is Divyanka Tripathi Dahiya and you're watching Glitz Vision USA. Keep watching.